Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Opposition party Conservative की जानिब से एक बार फिर Canadian वज़ीर ख़जाना बिल मोर्नियो के इस्तीफ़े का मुतालबा, एथिक्स कमिश्नर को ख़त लिख दिया। जनरल जोनाथन वेल्स ने कनाडा के टॉप सोल्जर के अहदे से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। Canadian वज़ीर आज़म की जानिब से उनकी खिदमात पर शुक्रिया अदा किया गया। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस के सबब लगने वाली पाबंदियों में नरमी के तीसरे मरहले में मज़ीद तौसी, मज़ीद शोबों को खोला जाएगा। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर तेज़ी, मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख बारह हज़ार छः सौ बहत्तर हो गई। शाम की फ़िज़ाई हदूद में अमरीकी एफ़ फिफ्टीन ने ईरानी मुसाफिर तैयारे का रास्ता रोक लिया। अमरीकी सेनेटर लकमान का कहना है कि ये पेशा वराना मुदाखलत बैनुल अक़वामी मयार के मुताबिक की गई थी। तुर्की के शहर इस्तांबुल की मारूफ मस्जिद आया सोफिया में छियासी बरस बाद नमाज जुम्मा की अदायगी। तुर्क सदर और दीगर अहम शख्सियात समेत हज़ारों अफराद ने नमाज जुम्मा अदा की। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद एक करोड़ छप्पन लाख तिहत्तर हज़ार छः सौ साठ तक जा पहुँची, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें छः लाख छत्तीस हज़ार नौ सौ नौ हो गईं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। कंजर्वेटिव पार्टी ने वज़ीर ख़जाना बिल मोर्नियो से इस्तीफ़े का मुतालबा करते हुए एथिक्स कमिश्नर से मुतालबा किया है कि वज़ीर ख़जाना की जानिब से डब्ल्यू ई चैरिटी के खर्च पर बैरून मुल्क दौरे के इंकशाफ से मुताल्लिक नई तहकीकात शुरू की जाएँ। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अपोजिशन पार्टी कंजर्वेटिव की जानिब से एक बार फिर Canadian वज़ीर ख़जाना बिल मोर्नियो के इस्तीफ़े का मुतालबा किया गया है। उनकी जानिब से ये मुतालबा बिल मोर्नियो के बयान के बाद सामने आया, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि उन्होंने डब्ल्यू ई चैरिटी को इकतालीस हज़ार डॉलर दिए थे। कंजर्वेटिव पार्टी के एथिक्स क्रिटिक माइकल बेल्ट ने एथिक्स कमिश्नर को एक बार फिर खत लिखा है, जिसमें इनसे मुतालबा किया गया है कि वज़ीर ख़जाना गुज़िश्ता रोज़ पार्लिमानी कमेटी के सामने इंकशाफ किया कि दो हज़ार सत्रह में इनके और इनके अहल खाना के गैर मुल्की दौरे पर डब्ल्यू ई चैरिटी की जानिब से जो इंतजाम किए गए उन पर इकतालीस हज़ार डॉलर्स खर्च आया। उन्होंने कहा कि बिल मोर्नियो को इस्तीफ़ा देना चाहिए। ये सब जानते हैं कि एक अवामी नुमाइंदा किसी गैर मुतल्लिका जमात की मुफ्त सफ़र की पेशकश कबूल नहीं कर सकता। कंजर्वेटिव पार्टी ने वज़ीर ख़जाना बिल मोर्नियो से इस्तीफ़े का मुतालबा करते हुए एथिक्स कमिश्नर से मुतालबा किया कि वज़ीर ख़जाना की जानिब से डब्ल्यू ई चैरिटी के खर्च पर बैरून मुल्क दौरे के इंकशाफ से मुताल्लिक नई तहकीकात शुरू की जाएँ। अपोजिशन जमात की जानिब से कहा गया कि बिल मोर्नियो ने यह बयान दिया है कि इन्हें इल्म ही नहीं था कि ये रकम उन्होंने नहीं अदा की। इस पर उन्होंने माजरत भी की, ताहम ये माजरत इसका जवाज़ काबिल कबूल नहीं। ये मामला भी ट्रूडो लिबरल्स के इकदामात का एक तसलसल है। यहाँ दो तरह के कवानीन हैं, एक हुक्मरानों के लिए और दूसरा उनके लिए जिन पर ये हुक्मरानी कर रहे हैं।
Canadian फौज के chief of defence staff general Jonathan Vance ने कनाडा के टॉप सोल्जर के अहदे से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। मजीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। Canadian फौज के chief of defence staff general Jonathan Vance ने कनाडा के टॉप सोल्जर अहदे से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। उनका कहना था कि जब तक अपने अहदे पर मौजूद हूँ, अपने मुल्क की खिदमत करता रहूँगा। जनरल जोनाथन वेंस की जानिब से फौजी जवानों को रिटायरमेंट से मुतालिक अपने अलविदाई पैगाम लिखा गया ख़त सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, जिसमें उन्होंने बताया कि मैंने आइंदा माह अपनी रिटायरमेंट के फैसले से मुतालिक गवर्नर जनरल, जो कि Canadian फ़ौज के कमांडर इन चीफ भी हैं, वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो और वज़ीर दिफा हरजीत सजन को आगाह कर दिया है।
1325. I hope that we collaborate, educate others, and share knowledge in pursuit.
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने मुल्क के लिए खदमात पर जनरल जोनाथन वेंस का शुक्रिया अदा किया और कहा कि इनकी जगह पर तकर्रुरी का अमल जारी है।
We have the opportunity to better integrate gender
उनका मजीद कहना था कि अब ये हुकूमत पर मुनहसर है कि वो किसको नया चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ मुंतखब करती है और हुकूमत ही फैसला करेगी कि कमांड में तब्दीली कब की जानी है। जनरल जोनाथन वेंस को 2015 में इस वक्त के वज़ीर आज़म स्टीफन हार्पर ने इस अहदे पर फायज़ किया था। जनरल जोनाथन वेंस कनाडा की तारीख में इस अहदे पर सबसे ज़्यादा अरसा रहने वाले पहले जनरल हैं। उन्होंने जवानों को मुखातिब करते हुए कहा कि आपके लिए सब कुछ कनाडा ही है।
1325. I hope that we collaborate, educate others, and share knowledge in pursuit.
कनाडा की तरक्की में आपका किरदार अहम तरीन है और मुझे इस फौज का हिस्सा बनने पर फ़ख्र है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये फैसला नेटो की मिलिट्री कमेटी के चेयरमैन के अहदे के लिए वेंस को नामजद करने से इनकार के बाद किया गया है। कोरोना वायरस के सबब की जाने वाली पाबंदियों में नरमी के स्टेज थ्री में indoor dining, live performing art shows, movie theatre के अलावा खेलों के मैदान भी खोलने की इजाज़त दे दी गई है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस के सबब लगने वाली पाबंदियों में नरमी के तीसरे मरहले में मजीद तौसी कर दी गई, लेकिन टोरंटो, पील और विंडसर एसेक्स के इलाके इसमें शामिल नहीं हैं। Durham, Halton, Hamilton, Niagara, Haldimand, Norfolk, Lambton और यार्क के इलाकों में स्टेज थ्री के तहत नरमी की जाएगी। हुकूमत की जानिब से टोरंटो, पील और विंडसर एसेक्स के इलाकों में दूसरे मरहले के तहत पाबंदियाँ बरकरार रखने का फैसला किया गया है। इन तीन पब्लिक हेल्थ पॉइंट्स के अलावा दीगर सात पब्लिक हेल्थ पॉइंट्स को दूसरे मरहले से तीसरे मरहले में दाखिल करने की इजाज़त दी जा रही है। इब्तदा में हैमिल्टन में पाबंदियाँ नरम करने से मुतालिक खदशात थे, ताहम वज़ीर आला ने हैमिल्टन को इस फहरिस्त में शामिल कर लिया है। मजमूई तौर पर ऑन्टारियो के कुल चौंतीस पब्लिक हेल्थ यूनिट्स में से इकतीस public health units stage three में दाखिल हो गए हैं, जहां indoor dining, live performing art shows और मूवी थिएटर के अलावा खेलों के मैदान भी खोलने की इजाज़त दे दी गई है। कबल अज़ीं डग फोर्ड का कहना था कि टोरंटो, पील और एसेक्स के इलाकों में बहुत जल्द पाबंदियाँ मजीद नरम कर दी जाएंगी। उनका मजीद कहना था कि हम तीनों इलाकों के मेयर्स के साथ राब्ते में हैं और कोरोना वायरस के फैलाव को काबू में करने और पाबंदियों में नरमी से मुतालिक मुस्तकिल मुशावरत का सिलसिला जारी है।
An unprecedented global crisis is being shaped by each of you.
फोर्ड हुकूमत की तरफ से ऐलान किया गया कि ओल्ड होम्स और दीगर मराकज़ सेहत को आम शहरियों के जाने के लिए खोल दिया गया है। इस इजाज़त के बावजूद सेहत के कवानीन और दीगर हिफाजती इकदाम लागू होंगे। नए कवानीन के मुताबिक एक वक्त में सिर्फ दो अफराद को अंदर जाने की इजाज़त होगी।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार आठ सौ चौहत्तर तक जा पहुँची। मज़ीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर तेज़ी देखने में आ रही है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख बारह हज़ार छः सौ बहत्तर हो गई है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार आठ सौ चौहत्तर तक जा पहुँची है। क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद अट्ठावन हज़ार अस्सी हो गई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद पाँच हज़ार छः सौ बासठ तक जा पहुँची है।
An unprecedented global crisis is being shaped. Today, we're facing a new historic challenge.
ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से अड़तीस हज़ार दो सौ दस अफराद मुतासर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हज़ार सात सौ पचपन है।
And once again,
अल्बर्टा में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा देखने में आ रहा है, जिस पर हुक्काम ने तशवीश का इजहार किया है, जबकि इस सिलसिले में हुकूमत की जानिब से अहम इकदाम किए जा रहे हैं। सूबे भर में नौ हज़ार नौ सौ पिछहत्तर अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि एक सौ छिहत्तर अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में कोरोना वायरस के केसेस में तेज़ी से इजाफे के बाद सूबाई हुकूमत ने कुछ शोबा जात के लिए पाबंदियों में सख्ती करने का ऐलान कर दिया है।
New biorepository samples and uh, soil safely, and it's an exciting new addition to our province's COVID fighting arsenal.
सूबाई हुकूमत ने कुछ शोबा जात के लिए पाबंदियों में सख्ती करने का ऐलान कर दिया।
An unprecedented global crisis is being shaped by each of you, by it's about our personal triumphs in the face of adversity.
सूबाई महकमा सेहत की जानिब से जारी बयान में हाउस बोट्स और छुट्टियों में किराए पर हासिल की जाने वाली जगहों और सर्विसेज में लोगों की तादाद को कम करने का कहा है। ब्रिटिश कोलंबिया में तीन हज़ार तीन सौ बानवे अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक सौ नब्बे है। ईरानी मुसाफिर तैयारे का रास्ता रोके जाने पर ईरान ब्रॉडकास्टिंग ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि शाम में ईरानी मुसाफिर तैयारे का रास्ता इसराइली तैयारे ने रोका है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। शाम की फ़िज़ाई हदूद में अमरीकी लड़ाका एफ़ फिफ्टीन तैयारे की जानिब से ईरानी मुसाफिर तैयारे का रास्ता रोके जाने का वाक़या पेश आया। ईरानी मुसाफिर तैयारे का रास्ता रोके जाने पर ईरान ब्रॉडकास्टिंग ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि शाम में ईरानी मुसाफिर तैयारे का रास्ता इसराइली तैयारे ने रोका। ईरान ब्रॉडकास्टिंग के मुताबिक ईरानी पायलट ने टकराव से बचने के लिए परवाज़ की ऊंचाई तेज़ी से कम की। परवाज़ की ऊंचाई में तेज़ी से कमी की वजह से मुतअद्दिद मुसाफिर ज़ख्मी भी हुए। ईरान ब्रॉडकास्टिंग का ये भी कहना है कि ईरानी तैयारे का रास्ता रोके जाना इश्तिआल अंगेज़ और ख़तरनाक है। उधर शामी सरकारी मीडिया का कहना है कि ईरानी मुसाफिर तैयारे का रास्ता मुमकिन तौर पर अमरीकी इत्तेहाद तैयारों ने रोका है। दूसरी जानिब अमरीकी सेंट्रल कमांड का इस हवाले से एक बयान में कहना है कि शाम में एफ़ फिफ्टीन ने ईरानी मुसाफिर तैयारे का मयारी विजुअल इंस्पेक्शन किया। अमरीकी सेंट्रल कमांड का ये भी कहना है कि तैयारे के मुसाफिर बरदार होने की शनाख्त होने पर इसे रास्ता दे दिया गया। ये पेशा वराना मुदाखलत बैनुल अक़वामी मेयार के मुताबिक की गई थी। तुर्की के शहर इस्तांबुल की मारूफ मस्जिद आया सोफिया में छियासी बरस बाद नमाज जुम्मा अदा की गई। तारीखी मौके पर वबा से बचने और सिक्योरिटी के लिए सख्त इंतजाम किए गए थे।
मज़ीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। तुर्की के शहर इस्तांबुल की मारूफ मस्जिद आया सूफिया में छियासी बरस बाद नमाज जुमा अदा की गई। रात से ही लोगों ने मस्जिद के बाहर डेरे डाल लिए। ताहम डेढ़ हज़ार नमाजियों की गुंजाइश होने और मस्जिद में जगह न मिलने के बायस हज़ारों शहरियों ने बाहर गलियों और सड़कों पर नमाज पढ़ी। सदर रजब तैयब अर्दवान ने इमारत पर नस्ब नई तख्ती की नकाब कुशाई की। छियासी साल बाद आया सूफिया ग्रैंड मस्जिद में नमाज जुमा अदा की गई। लोगों ने तुर्क सदर और उस्मानी खलीफा की तस्वीर वाली शर्ट्स पहन रखी थी। इस तारीखी मौके पर वबा से बचने और सिक्योरिटी के लिए सख्त इंतजाम किए गए थे। वाज़ेह रहे कि 10 जुलाई को तुर्की की सबसे आला इंतज़ामी अदालत कौंसल ऑफ स्टेट ने आया सूफिया को सुल्तान मोहम्मद फातेह फाउंडेशन के हक में फैसला देते हुए उन्नीस सौ चौंतीस को फैसला मनसूख कर दिया था। फैसले में कहा गया था कि इसे मस्जिद के अलावा किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। ये इमारत छठी सदी में तामीर की गई थी। तुर्क मीडिया के मुताबिक सदर तैयब उर्दवान ने आया सूफिया को मस्जिद में तब्दील करने के लिए अपना खुद मुख्तार हक इस्तेमाल किया। उर्दवान ने मगरिब को खबरदार किया कि आया सूफिया के इकदाम पर तनकीद हमारी आज़ादी पर हमला तसव्वुर होगी। आया सूफिया माजी में चर्च थी, फिर उस्मानी सुल्तान मोहम्मद फातेह ने कुस्तुनतुनिया को फतह करके बाज़ंतीनियों को शिकस्त दे दी। उन्होंने इस चर्च को अपने ज़ाती माल से ख़रीद कर मस्जिद में तब्दील कर दिया, तो ये मस्जिद जामे आया सूफिया के नाम से मशहूर हो गई और सल्तनत उस्मानिया के ख़ात्मे तक 500 साल तक वहाँ पंच वक्ता नमाज होती रही। मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने सल्तनत उस्मानिया को ख़त्म करके जामे मस्जिद आया सूफिया को नमाज के लिए बंद करके इसे अजायब घर बना दिया था। कोरोना वायरस की मूजी वबा ने दुनिया भर में मुसलसल अपने खून ख्वार पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके ना सिर्फ मरीज़ों में बल्कि इससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस की मूजी वबा ने दुनिया भर में मुसलसल अपने खून ख्वार पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके ना सिर्फ मरीज़ों में बल्कि इससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद एक करोड़ छप्पन लाख तिहत्तर हज़ार छः सौ साठ तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें छः लाख छत्तीस हज़ार नौ सौ नौ हो गई हैं। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहाँ ना सिर्फ कोरोना मरीज़ बल्कि इससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख सैंतालीस हज़ार तीन सौ इकतालीस अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद इकतालीस लाख सत्तर हज़ार पाँच सौ उनहत्तर हो चुकी है। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की फहरिस्त में ब्राज़ील दूसरे नंबर पर है, जहां ये वायरस चौरासी हज़ार दो सौ सात जिंदगियां निगल चुका है, जबकि कोरोना मरीजों की तादाद बाईस लाख नब्बे हज़ार तक जा पहुंची है। भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेज़ी से इजाफे के साथ इस फहरिस्त में तीसरे नंबर पर पहुंच गया है, जहां कोरोना से तीस हज़ार सात सौ हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा मरीजों की तादाद बारह लाख नब्बे हज़ार तीन सौ हो गई है। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात तेरह हज़ार छियालीस हो गई हैं, जबकि इसके मरीजों की तादाद आठ लाख नौ सौ हो चुकी है। साउथ अफ्रीका में कोरोना वायरस की वबा से मजमूई अमवात छः हज़ार तिरानवे हो चुकी हैं, जहां इस वायरस के अब तक कुल केसेस चार लाख आठ हज़ार बावन रिपोर्ट हुए हैं। ईरान में कोरोना वायरस से मरने वालों की कुल तादाद पंद्रह हज़ार चौहत्तर हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस दो लाख पचासी हज़ार चौहत्तर हो गए। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात दो हज़ार सात सौ रिपोर्ट हुई हैं, जबकि ममलिकत में इसके मरीजों की तादाद दो लाख साठ हज़ार चार सौ तक जा पहुँची है। TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.